यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ हुड़ा सरकार की नियमन निती के तहद पक्के किये गए सभी करबचारियों को वापस कच्चा किये जाने की आदेश भी जारी कर दिये हैं ऐसे में अलग-अलग विभागों को अगर बात कर लिजाए कितने करबचारियों पर इसका सिधा असर होगा तो करीब करीब 20,000 करबचारियों के परिवार अदालत के इस फैसली से प्रभावित होगे अदालत ने अपने आदेश में 6 बहिनों के अंदर खी नई और साथी स्थाई भरती की जाई आदेश भी दिये हैं अदालत के इस आदेश के बाद पूर मुखेमंत्री भूपेंदर सिंग हुडा ने प्रतिक्रिया दी हुडा ने कहा कि उन्होंने नियमों के तहट ही निती बनाई थी लेकिन हर्याना की विज़पे सरकार मामले में अपना पक्ष ठीक तरीके से नखी रख पाई मजबूती के साथ पक्ष नखी रखा साथे इस मामले को लेकर इनैलो प्रबक्ता रवेंदर ढूनने कहा कि सरकार सखी ढंक से पक्ष नकी रख पाई या रोप इनैलो की और से भी लगाये कहें मामले में क्या कुछ सीम की और से और साथी पूर मख्यमंतरी भूपेंदर हुड़ा की और से कहा गया वो सुन लेजिए देखिए जो हमने निती मनाई थी वो नितु बिल्कुल कानूनन सही थी यह जो मौझूदा सरकार है क्योंकि यह करमचारी विरोधी सरकार है इन्होंने कोट में अच्छी तरह अपना पक्ष नहीं रखा सरकार है नहीं तो कोई सवाल ही पैजा नहीं था देखिए यह पिछली कौगस सरकार की एक इसर करकार की देन हैं जिसमें उन्होंने बहुत से लोगों के जंद की खराब कर दी अगर सोच समिझ के पालिसी नहीं भी लोगों की मुझे मालूम नहीं कि कितने लोगों का उसके उबर प्रभाव पड़ेगा लेकिन जितने भी लोगों के उपर प्रभाव पड़ेगा उनके तो कम से सालों साल खराब कर दिया ना इदर के रहे इसलिए जो पॉलिसी बनाई जाती है हमने अपनी सरकार में जितनी प हो रहा है हमने हमने बिलकुल पैर हभी ठीक से की है और कोड्बने एक परकार से उस पॉलसी को ही उप्र давно जा रहे हैं चाहिए वो भूमी से जुरी बाते होंगी चाहिए नोकरी से जुरी बाती होंगी उन्होंने लोगों को लोक लुग हवन बाते करने के लिए यह सब बैक एंटी से जो कुछ किया था उसी का दुष्परणाम है दीके हम उसका अध्यन करेंगे अध्यन करने के बाद विचार किया जाएगा अनेता सुप्रीम कोड ने तो यह कहा है कि दोबारा से उन पोस्टों के वेर नौकरी के लिए भरति की जाएगा तो उसका सारे काद्धन करने के बाद यह मताएगा तो मुख्यमंतरी को आपने सुना साथीपूर मुख्यमंतरी को भी आपने सुना 20,000 जो की लोग थे, जो करवचारी थे, जो कच्चे से पक्के हुए थे, वापस उनको कच्चा होना पड़ेगा, या फिर नौकरी भी उनकी जा सकती है, तो 20,000 जो लोग है, उनका दोशी कौन है, गलती किसकी है, इसको लेकर चर्चा करेंगे, एक खास पैनल के साथ, हरियान सवाल ही, क्या आप लोग मजबूती से पहर भी नहीं कर पाएं? ये सीधा सीधा लोगों के वोट लेने के लिए की गई है, यानि कि ये मानिया उच्छनेयले ये बात कह रहा है, उन्होंने खुद अपने ओर्डर में ये बात को लिखा है, कि ये उस समय की सरकार ने केवल वोट की राजनीती के आधार पर ये पालसी बनाई है, इन पालसी बैघना करना पड़िए, उस अधार् के अंदर हुड़ा सरकार ने फिसे सारी पालिस्यों को रदो कर दिया, जँए ता नमयके की डी, निन्याट में ने कि दी, दो हिजार तीन खीदी, दो हुजार चार की थी, वो सारी पालेतीी है, एक दो हजार गयार के बात के जो पालस प्रेम करो जिसके कार से दूर कामी प्रेणाम इस सब के आए लेकिन सरकार ने नहीं किया अब वो यारी इस उस तो हमारी सरकार के उपर इस तरह लांचा लगा रहे हैं किया धरा उनका उनके अन्यातिक कारी है उनके खोदे हुए गड़े हम तो सोचते हमने गड़ों को लाता है यानि कि हुड़ा साब ने जितने काम किये वो सब ना नयाय संगत थे ना वो नैतिक थे ना कानूनी रूप से ठीक थे और उनका प्रणाम पतर ही कितना लोगों को भुखतना पड़ रहा है इनलो का क्या पक्ष है फिलहाल दिखिए जोती जी पहली चीज़ तो यह बनाई ये बात तो संजय जी ने भी बता दी उमा देवीवाले केस में जो 2006 में निरने आया तमानिया सुप्रीम कोट का उसके बाद जो 2011 और 2014 के बीच में जो चार पॉलसी जुड़ा साब लिकिन भारती जनता पार्टी का योगदन कैसे है कि जब भारती जनता पार्टी की हाई कोट के अंदर ये बाकाइदा लिखत में दे दिया था कि हम इस पॉलसी को लागू नहीं करेंगे तो मतलब इन्हों ने उसी वकत इस चीज़ को मान लिया था कि हम इसको डिफेंड नहीं करेंगे अब यहां पे अंगल क्या आता है इसमें कोई दो राय नहीं है कि का मानवता का जिन युवाओं के साथ ये दोखा हुआ कही ना कहीं सरकार को उनकी तरफ भी देखना चाहिए था इसको कोट में प्रॉपर ढंग से अगर डिफेंड करके उन बच्चों के भविश्य के साथ खिलवार दाओ इसकी कोशिश सरकार की तरफ से होनी चाहिए थी अब काम्याब कितनी होतीं कितनी नहीं होती है बात की बात बात लेकिन सरकार की तरफ से कोशिश होनी चाहिए थी क्योंकि रहे प्रदेश के युवां के भविश्य का सवाल था अगर वखी नीतिया निरस्त ना की जाती अदालत में ना लेकर जाया जाता तो पक्के कर दिये जाते सभी कर्मचारी अब हाई कोट ये कहता है कि नियमों को धत्ता बताया गया इनिति निर्माण में जोती जी आप इसमीड बेच पे भी मेरे साथ थे जब मैं दोहटास तोदा का शिकर कर रहा था तो ये तो प्रवक्ता ये कह रहे थे कि ये तो दोहटास तोदा में असमें कोई आशी तालकी बता ही नहीं आप ये कह रहे हैं कि वह पॉस्टी किसी वह वह प्रवक्ता पर इस पर इस पर साथ नहीं कोई पर रहे हैं चलिए आपके आवाज हमें अच्छे से नहीं मिल पा रही है एक बार फिर से आपका रुख करेंगे सवाल करेंगे तरे साब लेकिन एक बात जो यक्षप्रशन की तरह सामने सबके खड़ा है जब 2006 में मानिये सुप्रीम कोट ये सपस्ट कह देते हैं कि आप ब्याइक डोर एंट्री से नहीं नोकरी दे सकते जो उन्होंने सपस्ट कह दिया उन्होंने बाकायदा ये भी क्लियर किया कि नियमों के तहट जो भरतिये होंगी उन्हीं को ही पक्का किया जा सकता है उसके लिए एक पॉलसी फ्रेम कीजिए उसके बावजूद हुड़ा साब अगर ऐसी पॉलसी लेके आते हैं जिसमें नियमों की पूरी तरह से अवेलना की देखिए जैसे गैस टीचर्स है आज भी धरने प्रदर्शन कर रहे हैं ये भी हुड़ा साब का किया धरा है आप कंप्यूटर टीचर्स को ले लीजिए ल कियो डीचर्स सुन पा रहे हैं आप अभी भी आप ही कहींगे कि नीती अच्छी थी तो पहली बात जो आया जेली ने जो बात नीती आती थी सुनें जिके नेटा गेर से बहे हैं मुझे हराणी होती है डींगरा साब आपके उपर आप जिस बात पर तरक करना चाहिए वहां तो तरक करनी रहे हैं हमने 2003 में हम पालसी लेके आये थे और हमने उसमें क्लियर कहा था कि जो नियमों के प्रती होगी और 10 साल का जिनका वक्वा हो जाएगा एक्स्पिनियंस का उनको हम नियमीत करेंगे और हमने किये भी थे और उसक्त हमने कहा था कि इसके बाद कोई आसी पॉलसी नहीं आएगी आपने 2011 और 2014 के पेच में क्या खेल खेला जिसका नतीजा भुगत रहे यार युवा चलिया तरिसाब सुनेगे दिंग्रा साब युवाओं के भुषी की बात कीजिए जिनको आपने अंदगार में डाल दिया है इस बात से कम से कम हाई कोट को दिक्कत परिशानी नहीं होगी कि नैलो की नेता अगर जिल में है तो फैसला ये सुना दिया जाए कि निती गलत है डियमो को ताफ पर रखा गया के ओल धिंग्रा साब कि निती पर्टी के काम इस परिखने से थे कि वो इनके नेपा जेल में है लेकि नहीं हमने पॉल्टी बनाइटी वो बिल्कुल प्रिक थी लेकिन बीजेपी ने उनको पोट के अंदर प्रिक नहीं किया ना थारे तीम साल तक लाजू होने की बात उसको रोग के लगता ने भारतिये जनता पार्टी ये कहती है कि आप लोगों की ही नियत ठीक नहीं थी खुद सीम ये कहते हैं कि जितनी भी नीती बनाई गई उन सभी नीतियों में करप्शन था और इसी के चलते 20,000 युवाओं के भविश्य पर जोग है गाज गिरिने वाली थे उनके परिवा निती जो आपने की है युवाओं के भविश्य से खिलवार इसी कहा है उत्त पॉलिशी के अंदर ये वाच इस्तरे करमचारी तीन साल से एक्पीरियंस होंगे वो सारे सब्सक्राइगे वो गलत निती नहीं थी अरे धिंगराज आप जब सुप्रीम कोड दोगाचे ने कह अधा के आप नियमों के हिसाब से अगर भरती करते हो और आपने क्या की अप्रिकेंट चूज किया वो गैस टीचर आज तक बैठे हुए है यह आप किया तरह तो है गैस टीचर्स को उल्जन में डाला गया जा टारेक्शन को लेकर जो फैसला किया गया यह तमाम चुनावी फैसले बीजेपी भी कहती है इनलों भी कहती है कि कॉंग्रेस ने लिये है यह फैसले इस तरह के अब हाई को निती को लेकर नियमन निती जो बनाई खई क्यों धिंग्राजी जो निती हमारी थी वो बिल्कुल ठीक थी आपको यह बता हूँ इसने कंट्रेक्शन हमने लगाई थे और इसने लगाई थे हमसे अपनी पॉल्सी थी बनाई होती तो उच नेले उसको कैसे रत करता अगर पॉल्सी ठीक होती तो कानून के थेरी क्यों अब ही भी आप उसको जेस्टिफाइए कर रहे हो कमाल करते हूं कैसे को इंदर को इंदर क्या होता है को हुआ दर वह ना चाहिए था जो 2006 के दर मिलने दिया था आधनिया उच्चतम नयाले ने उच्चतम नयाले ने कहा था कि दिलकाली नीती बनाए और उसी अधार पर दस साल तक के जो लोग थे उनको रेगदर करने की बात की ती और ये भी कहा गया था कि आगे से कोई अडोक में ना रखा जाए सेक्शन पोस्ट के गेस्ट किसी को भी इंदर की ना किया जाए जब दस साल की पॉलिसी बन गई है तो आप तीन-तीन साल के लिए कैसे 2014 के जा आफ आखालिया जाए उच्च नहले ने ऐ बात कहा दी कि कोई भी करमचारी आप सैंक्सर्ट पोस्ट के अगेस्ट किसी भी तरीके से नी वरोगे ना रॉप के ना जाए ना किसी औरि लिगल तरीके से वहरोगे अगर आप भरोगे तो गलत होगा उती है तो पहरपां के आपने तो करते हैं तो करते हैं तो किसी को आपने मर्ती नहीं करते हैं प्रक्रिया जानती है तो अदालत के फैसलि कौन सी सरकार कितना मानती है वो जनता अच्छे से जानती है कब विष हर इक पार्टी इस तरह के फैसलिके जानती है भारतिय जंता पार्टी की सरकार ने कच्छे करमचारियों को उस तरह से भरती नहीं किया जिस तरह से कॉंग्रेस की सरकार ने पिछले 10 साल के अंदर किया था 2004 से लेकर 2014 तक देखे जब एक निर्ने हो जाता है 2011 के और अनुबंद के इधार पर बरती किया हम उनको कैसे लॉलीपॉप दे उनको लॉलीपॉप यह दिया कि हम बालमुकुन शर्वाजी है हमारी साथ शर्वाजी बहुत सागत है आपका दन्यवाद तीन तीन खानून लेकर कि आपके यह नियमों की तहत नकी बनाए गई इसक से बिल्कुल ठीक है कि सुप्रीम को आई कोड में जब जो कारवाई थी वह आप लोगों को अभी रोजगार दे तो रही नहीं जिनको दिया हुआ है पिछली सरकारों ने कम से कम उस पर आप कायम रहो एक बना शब दिये है कि नियमों को ताफ पर रखा गया नियमों को ता रूज और पौलसी पौलसी रूज को लगू करने के इसे दम साल की पौल्शी और तीन साल की सरकार के बिलकुल एक यह जैसे जिसे जब अगर दस साल को आप रहे हैं भी यह नहीं थीं साल जिनी पर चर्चा की जाएगी आज फैसला है इसका अध्यन किया जाएगा परजात अंतर में प्रजात अंतर में प्रजा ये उमीद करती है जिसे सरकार को वोट दिये जनादेश जिसको दिया गया वो योगिता की आधार पर नौकरिया देगी मैं आपको वही बताना चाहिए परजात अंतरिक विवस्था में सरकारों का एक आधिकार ये नहीं मैं नहीं कहता है सरकार का एक आधिकार और सरकार का करता हुए है के वो जन्ता की शेवा करें शमय शमय पर बहुत से कानूनों में भी बदलाओ किया जाता है कानून बढने का काम सर्थारों का आधिकार आप तो सुनते नहीं यही तो दिखता है आप संज शर्माजी मैं हूँ राजनितिक निता इंटा का धरम भंता यह जनता की शेवा करना और उस जनता की शेवा करने मैं यकास आधे का अगर किसी ने गल्द किया है वो उसका वो उसकी उसको मिलेगी करेंगे वो कानून के खिलाफ सुप्रीम कोट एज प्रोटेक्टर ऑफ कॉंस्टियूशन उन्हों ने उमा देवी के अंदर साफ लवजों पर यह कह दिया था कि जो भी आपने डॉक बेसिज पर या डेली वेजर या जिस भी तरिक्के से आपने बैक डॉर एंट्री की है वो अगर उनको दस साल होगे इन सर्विस तो एक वन टाइम मेजर के हिसाफ से एक पॉलिसी आप विदिन सिक्स मन्त लेकर आओगे और उस पॉलिसी के तहट वह आदमी आप रेवलराइज कर सकते हैं सर्कार कानून बनाने के लिए बैठे हैं अध्यादेश लिया सकती है सर्का कि जो भी आप पॉलिसी लाओगे सिर्फ वही एंपलोई इसके अंदर रेगलराइज होंगे जो की सिध्य तरिक्के से बरती के हैं बैक डॉर एंट्री वाले उसमें भी रेगलराइज नहीं होंगे दोजर चोदा की पॉलिसी इटसल्फ है कंटेम्ट ऑफ कोट सुप्रीम कोट के जो उमा देवी का जज़िमेंट है उसकी कंटेम्ट है बेसिकली जब इन्हों ने वन टैम मेजर के लिए सुप्रीम कोट ने कह दिया विए आप एक पॉलिसी ला सकते हो वह पॉलिसी यह दो पॉलिसी नहीं आएगी फिर 2014 में पॉलिसी कि इस बागता है जो उकमरान है जो शासन करने वाले लोग है जो उकमरान है वो समय समय की प्रिष्थितियों को निशार फैसला करते है यह सविधान की व्याख्या करने के लिए सुप्रीम कोट है देश में बिल्कुल है अगर उकमरानों ने किसी ने गलती की है वो उसकी सजा वुकते लेकिन जो बिल्जगार बीजार लोग है इनके जीवन का सुवाइब इसमें संजय सर्माजी क्या करते है जो यह बीजार बहुते हैं आप सुप्रीम कोट में छारे हैं आप सुप्रीम कोट में आप इसके खलाब जारे हैं जो 20 जार लोगों बहुते हैं गलवाट है सरुकारे कंटीनू चलती हैं किस सरकार की तरफ से कही जानी जा थी वो तो बालमकंजी बोल रहे हैं वो बोल रहे हैं जी हम उसका अध्यन करेंगे फिर हैं उसका देखेंगे तो यह तो उसका सरकार को बने जाए कि अर्याना का नागरी कोने गनाते उन 20,000 जार लोगों के परती मेरी समयदना है तो मुझे मैं ये कहूगा के साहब जिस वकत उनके भुईशे के साथ खिलवार हो रहा था उस वकत आपको अवाज उठानी चाहिए आपने उस वकत आवाज ने उठाई नहीं समझे तो परजात तंतरिक व्यवस्था में एक बात स्पष्ट कह चुका है 2006 में उसके रोज़गार देना आपके रोज़ी रोज़ी रोटी की व्यवस्था परना तो किसी के परिवार को चलता है आपने दोखा ने किया उन्पा ये मित बर्ती करते हैं रेगनलन की इंवाइन्मेंट कर अगर किसी उकमरान ने गल्द किया है तो बारतिय जन्ता पार्टी उसकी अनुसंसा करे अधीकरी थे ये सरकार में हैं सासन में हैं इनको न्याय प्रनाली पर वरॉसा है बिल्कुर ने करें लेका वहीं निकाना प्रवार करें विद्धार विशे का है कोटला साब ये इस तरह से कैसे डिफेंट किया दा सकता है कि रोजगार दे जाने का शे मिनने की विंडो दी इन्होंने क्या पॉलिशी बनाई 2014 में जो पॉलिशी बनाई है उसके अंदर इन्होंने एक कट आउट रेट दी है 31 दिसंबर 2018 तक जो आदमी जो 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 आदमी चार साल का पीडिट दे दिया उनको जो आदमी दस साल जिसके हो जाएंगे तो वो उसको रेगुलराइज कर दिया जाएगा यह यह पॉलिशी तो वैसे अगर किसी ने यह पॉलिशी बनाई है तो आप यह सब्सक्राइब करें आप कानून के ज्याता आप उनको तरह पता है तो क्या इस मामले में भुपंदर सिंग हुड़ा साहब के खिलाफ का मामला चल सकता है बिलकुल चल सकता है जो सरकार यहां पे बैठी है संजर जी क्या करेंगे अच्छा सुझाब दिया है हम भी अपने लीगल अडवाइजर जो है लीगल लोग है हमारा एजी ओफिस है उनको इस बात से बात करेंगे कि उनके खलाब बनती है कि सिती सी बात क्या है छे में महिने में 2014 के अंदर ग्रूप B के जो करमचारी है जिन लेकिन इनों ने फिर 2006 के बाद अपने लोगों को पर्ती करना शुरू किया अनकोंसिचूशनल मतलब जीर का कोई अधिकार नहीं बनता था ऐसे लोगों को एड़ोक रखा संक्शन पोस्ट के अगेस्ट हालंकि मामिया सुप्रीम कोट ने कहा कि किसी को आप एड़ोक नहीं सब्सक्राइब जवाब जीजिए कि आपने बिल्कुल सही का कि इनोंने नियमों को अधता बता के इस तरह से जो है भरती किया क्या आप DC रेट पे MLA MP की अनुशन्शा पे भरती है नहीं कर रहे हूं जाब जाना रहा हूं जाना जाना है जाना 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 हूं जो कंग्रेश के लोगों ने किया वो सेंख्षन पोस्त के आगे घ्ली को रहे इसे भुटा है हमारे साथ सर सुने संदेशरमाजी अध्रेस साथ सब्सक्राइब पूरा किया डिपेंदर हुड़ा साब हमारे साथ फोन लाइन पर हैं बहुत चागत है आपका आज हाइकोट में पैसला सुनाया उसमें यह कहा गया कि नियमन निती जो आप लोगों ने बनाई थी आपकी सरकार ने बनाई थी वो नियमों को ताक पर रखकर ब कर्कार का इस सरी इस सरी कि साफ कमिटमेंट होनी के एक आप मोनस्च चास लगा रहा है और इसी यह यह सिफ लू इसमंग से उनों हमें कंजोर पहर रवी करी कळें इसका बुप्ताल देनने कि ऊटाँ है hoe मैं तॉ इस आइज परका होने का और मैं तो इस परकार को दिपिंदर हुड़ा साब ऐसा क्यों होता है कि आपकी ही सरकार ने जो चार नीतिया बनाई उन्हीं को रदकिया जाता है इसमें कानूनी पक्ष ये भी है कि 2006 के बाद जो फैसला आया 2006 में 2006 में छे मकीने के अंदर सरकार को एक नीती बनानी थी उसके बाद चुनावी मोड पे संद शर्वादी क्या कमजोर पक्ष रखा गया क्या मजबूती से सरकार इसमार का पक्ष कहते रख सकते हैं नहीं मुझे ये बताएए डिपेंदर जी इक बाद बताएए डिपेंदर जी एक बाद बताएए प्लीज सुनेंगे एक बार के लिए बीजेपी का पक्ष एक बार जान लीजे बीजेपी का सवाल क्या है एक बार वो सुन लीजे संद शर्वादी दिपेंदर हुड़ा जी ये कह रहे है कि 2014 में पॉलसी लेकर आए वो कानून समवत थी वो कानून समवत कैसे थी जब 2006 में आदर्णिया सुप्रीम कोट इस बात का निर्ने दे देता है कि 6 में इंदर पॉलसी लाओ और उस पॉलसी के अधार पर 10 साल का जो कट ओफ टाइम है वो कर किया गया और उसके बाद कोई एड़ोग भरती नहों कोई भी डेली वेजिस की भरती नहों कोई भी सेंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट इस तरह की भरती ना की जाए लेकिन इसके बावजूद 2007 से लेकर 2014 तक इस तरह की भरती संग्सें पोश्ट की जाती है फिर उन लोकों को रेगॉरलाज़ करने के लिए सुप्रीम कोट के उस निर्णे को धटा बताया जाता है तो इस तरह की पोलिसी आले कर आजती है कानून समद कैसे हो गई सुप्रीम कोट जो निर्णे को अप अलग रख करके अपने आधार प दिपेंदर हुडा साब, सरकार को ये लगता है, बिजेपी को ये लगता है कि डिफेंड करने के काबिल ये निती ही नहीं थी कि इस बात का जवाब आप देंगे कि सुप्रीम कोट का जो पैसला आया, उसको क्या दात पर रखा गया? इस बात कुछ सरकारी से क्या कॉन भुवाया है? ये विल्कुल, Sanjay Sharmadhyi है, हरियाना BJP के और से पैनल पर हमारे सारे. मैं Dr. Sanjay Sharma हूँ जी, BJP का प्रवक्ता हरियाना का. आच्छा, आच्छा, आच्छा अच्छा, मैं समां बालता हूँ यह पता नी कौन बरोगों, यह इपर इजनानानिक कौन मोल रिएग का टो वाटिय रेग है? तो दॉस्तार में वे पार्ट की है जी लonie मैं यह आप दौसाद एक काम तरिये कि आपका जो खुझा सर्कार का एक जय के इवर है आप उसमें उसको एक परकार में पकसने भोलाई ति आप लेख लीजां और आपकी सर्कार में इस स्पी के परक्षमाँ doi लापे अपना व्कालत नामा किया है प्रचार्न था नगरा पार चैनल की आपड़ों दिया दाता मैं भी ते जगमेटवे आप बहुते हैप मैं भी ओर वाजीप हे अवाजिब है तो हमरी दोने भी रागाए में बहुते हम आपूर चैनल की आप करेंदा बादाओ कि इसमें धूर प्रियाना में जो कि युद्ध आपको पड़ी आपको बाख देने के लिए आपके पास आधा मिनेट है दिपेंदर जी अगर आपके पास आदा मिनट हो आप से एक सब्सक्राइब करना चाहूंगा परकार आपके पास आदा मिनट हो मैं परवीन अत्रे बोल रहा हूं इंडिया नैशनल लोगदल से एक सवाल मैं आप से कर सकता हूं आदे मिनट के लिए केवन एक छोटा सा सवाल मेरा है ने ने केवन आप ऐसा है मेंबर पार्लियमेंट है आप तो उमीद करूँगा कि आप शायर बेतर जवाब दे पाएं जैसा कि आपने जिस हलव नामे का भारती जन्ता पार्टी का जिकर किया मैं उस बासे सहमत हूं के सरकार बनते इन्हों ने इस पालिशी के खिलाफ ही अलब नाम दे दिया था कही ना के सरेंडर कर दिया था लेकिन मेरा सवाल यह है कि 2006 में उमा देवी वाले केस में जो मानिय सुप्रीम कोट की टिपनी के बाद आपने किस तरह से 2014 में उस निर्णय के खिलाफ एक ऐसी पॉलसी बनाई आप क्या उमीद कर रहे थे कि सुप्रीम कोट के निर्णय के खिलाफ अगर कोई पॉलसी बनेगी तो वह कही ना कहीं टिक पाएगी क्या आपको नहीं लगता पर अमंगर ऩी मेर्षिन लिया पाड़ी बनेगी नहीं वह तो की सुप्र לס्रीम के आएप है क्यां इस ब्रॉक्त अपनी के खिरें लिए दुकत मैं ही संकति लैंस भाट सबस्ति तो हुडा सरकार के वक्त जो कच्छे करबचारी को पक्का की जाने की निती बनाए गई थी हाइकोट ने उनको रद कर दिया है और जो 20,000 कच्छे करबचारी थे उन पर गाज अब गिरने वाली थे चुंकि आदेश में साथ कहा किया है कि जो पक्की कर दिये गए हैं उनको फ सब्सक्राइब कर चुकी थी कि बैक डॉर एंट्री जो है बिल्कुल भी बरदाश नहीं की जाएगी कहीं भी किसी नौकरी में तो उमा देवी के फैसले के अनुसार ही आज जो है वो रेगुलराइजेशन की जो पॉलसी हैं उन्हें खारीज किया गया है नितिक तरीके से कि यह दिमा देखूं तो कहीं ना कहीं सरकार की कमजौरी सामने आती है कि क्योंकि सरकार ने सरकार कॉंगरेस की जाने के बाद बारती जंता पार्टी के सरकार बने तो सबसे पहले उन्हों ने इस को खुद भीड्रोव किया था, कॉल्ट में जाकर के स्टेश्टमेंट दे दी थी कि हम इस मामले में अपना पक्ष जो है, राजनेतिक कारणों से रखने में सफ़ल नहीं रही, इसी कारण से रखने में इस सरकार अनुशंसा करे कि हुड़ा साप के खिलाफ करवाई की जाए नी नी यह आप ऐसे वह करते हुए उस से मत रहता मैंने कभी ना कोई नाम लिया ना कोई करवाई की बात की मैंने का इस सरकार को उन बीश जार लोगों को रोजगार के बारे में सोचना से यह और माननी है कि पर भी करनी चाहिए और जो भी आप बोलते हैं उसका लाइव टेलिकास सेलता है आप से सवाल ने किया गया कि अधालत की आउमानना की गई तब आपके और से कहा गया कि राजी सरकार को अधिकार खे कि अनुशंसा करें उनके खिला तरवाई की जाए मैं बिलकुल नहीं मुक्षय मंत्री इंडिविजल क्या फैसले करते हैं मंत्री मंत्रि क्या करते हैं तो समझेश कॉन होता है देखिए सरकार का हैटी तो पॉलसी बनाता है चीजों में हैट कौन थे पिछली दस्ता चार से चोधत है आज विशे ये है कि वो जो बीस अजार लोगों के जीवन पर संकत आया आर्थिक पर उस पर आप क्या चालते हैं पीछली जो भी गलती आ हैं जो भी कामियांद जो भी दोश्किख हैं का एल्सों необходимо今天 तो सरकार है मोखे के ज़ो उकम्रान है उनको त्याय करना है कि हमें किस ते इसा हम जाना वैसे तो धिसा इन सरकार है अब मुँवीद नहीं कर सकते इन से लेकिन मैं झांगा यह सब कुछ त्याय करने वेकर सब आप आरोप लगा जाते और भाग जाते हो तो किस अधार पर हुड़ा साब ने वो दस साल के अंदर भरतिये की अधोक पे सेंक्शन पोस्टों के अगेश्ट तो बरति की उन लोगों के भविश्य से खिलवार करने वड़ा अगर कोई है तो भुपिंदर सिंग हुड़ा जी है उनकी सरकार है उनके खलाप तारवाई होनी चाहिए आप भारतियन दभायटी को उसके लिए रोपी माझ रहे करने मेरी के कामी व्यष्टाई इस भी मिलनी चाहिए उनको सब को आप ने को सर्कार ने एक जोर अपने दूसरी ओन लोगों को बैक डूर से घर्ती किया आपके लोगों का किया धना हुआ है बालमुकरण सर्माजी जिन 20,000 परिवारों पे इसका नकारतमक परभाव आएगा जिनके भुषय के साथ खिलवाड हुआ है बालमुकरण सर्माजी हम दर्दी परकट कर रहे हैं तो मैं ये भी उमीद करता हूँ कि बालमुकरण सर्माजी इस बात से भी सहमत होंगे कर्षा आप क्यों नहीं चाहते ने इस वह दूसरा यह यह भी है कि वह पीत हजार लोग जो इन्हों लगाए आप प्रेटेरे की चैनल से बढ़तिवर उले ऐने की बंते हैं के हीतों मडें कमें प्रेटी बिद्र्इस विविकिने किर्फथे किया एं कैसे बने पॉत्म हाइब से ऩे हैं किर्फ इंट नहीं को डिकली पास दिक करें खो शैजंवा में एंद सब्सक्राइब संजे शर्माजी ने कहा कि अगर आप वो रोजगार नकी देते तो जो योगी लोग थे काबिल थे उनको वो रोजगार मिलता उनके भावविशे के साथ खिलवार खुई जो की गलत फैसलाफ है आपकी सरकार करा हाउस वक्त संजे सर्माजी की बात को मैं इस लिए ज्यादा सीरिशली नहीं लेता कि ये खुद जो न दो तरी ये पहले ये करें के वो पूलिशी ठीक नहीं थी फिर उसकी पैर भी ठीक तरीक कैसे ने करते हैं मैं ये करना ना जाता हूँ कुझ से को कानून संपर नए संगत काम करने वाली सरकार है। यह सरकार किसी के हितों के मारने वाली सरकार तेजार करें। अग्यों करें। वह पाईगी। पर इटेक करते रखेंगे आप दुबारा बला ले ना अपना समय यह अभी पैसला सामने है माननीय अदालत ने तिपनी क्या कि देखिए अगर माननीय अदालत ने होकमरानों पे टिपनी की है तो मेरा कुछ और जवाब होगा लेकिन फिर भी अपने सतर नंबर पहरे के अंदर ही बताए क्योंकि सरकार जो है वो जो 20,000 लोगों के उपर तलवार लटकी है उसके बारे में सोचे सरकार उनके बारे में सोचे चुनावी मोड पे आप लोग थे कि बीस हजार लोगों के भाविशे के साथ खिलवार किया गया अगर अगर जो पर चुनावी वोड पर का पर पर सुप्रीम कोड का जो फैसलाग है उससी जत्ता बताएंगे बड़े बड़े डिसिद्टन लिए जाएंगे इसकी बनाए जाएंगे और आज नितिक नहीं है आज का विशे करते हैं आज देखिए कॉंग्रेस पार्टी इतने सम्माद जरह करिके से सिधा जवाब दीजी आपने कहां की आदेश के जांकारी नहीं अगर दाजी तिक सुनिये सर अगर कमेंट किया गया होगा कोड की और से मैं अलग तरह से जवाब दूगा जब कहा गया आदालत की और से कि चुनावी मोड पर ये निती बनाए गई आप जवाब दीजी घरां दूत Siya Potato系, मैं तरह से जवाब दो कि अशकन कि ये निती बनाए जाय को अगर टूपर से करेगी कि अटरों से मड़ी किayo और कारणी आपकेवकर दीजी आने डिए इस बना लेको चैनली मोड में रहके काम करती है अब अब जब तक हूँआ ज़रूरी थे पूरे पैनल ने सुना सारी जनता ने समय पर ऐसे फैसले लिए जागें से को पुझे अपने चुनावी मोट थी मैंने का चुनावी मैं कहता हूं चुनावी तो अमारा आदार है पर विले की आपको इस तरह से आपको इस तरह से अच्छा नहीं है लोग देख रहे हैं करते हैं तो आज उनको यह दिन ना देखना पड़ता आपने केवल वोट की राजनिती करने के खातिर उनके भविश्य के साथ दोका किया है अगर आखरी यह दिनेट हमारे संदी चिर्माजी सरकार क्या करने वाली है अभी तरह बताएं उपी जार लोगों के बारे में वाज़ा करें तो हमारी वह भी शावित हुए अभी इनके ब्यान के कान से वह आदिनिया उचने अले के सिलिंड़ने के कान से कि जो भी करमचारी स सरकार के अपने हितों के लिए लड़ रहे हैं सरकार के खिलाब लड़ रहे हैं सरकों वह उस सब का करने वाली इन सब पाप की भागीदा कॉंग्रेस का दस साल का साथन है। आप क्या करने वारे हैं इस सरकार ने जितने भी भर्तिय किये हैं जो भी पॉलसी लेके हैं वो कानून सम्मत नए संगत और हम लोगा के सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब करता हैं जो हमा देवी का जो हमा देवी के नियुक्त अब इससे इन का थाहता है करना चाहिए कि जो छे मिने का टाइम हाई को ने दिया है उस छे मिने के अंदर रेगुलर पोस्ट के लिए इनको एड़र्टाइजमेंट करनी चाहिए और जो अल्रेडी 20,000 लोगों के उपर संकट चाहिए उनको एक अब बढ़ने वाले के लिए तो हाई कोड के फैसले को लेकर चर्चा की कि 20,000 जो करब जारी रखे उनके मुश्किले अब बढ़ने वाली हैं बढ़ने वाले कोड़िश मी रिएत्व टूर्चा के लिए मुशवची रखे लिए और बदू का मीज़ हाई यूर्चा करदाएजमेंट मादी रखे न जो यूर्श पोस्वार्चा के मुश्किले मुश्के लिए रखे अकिले का भ़संने को अबस्दू हाई पुश्के